Namaskar Dosto, मेरा नाम है मनोज kumar और आज इस video में मैं जो प्रोग्राम आपको बताने वाला हूँ वो है C program to print all combinations of one two and three. हमारे पास तीन नंबर्स हैं, वन टू और थ्री। इन तीनों नंबर्स के जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं वो हमें प्रिंट कराने हैं। ओके, तो अब जैसे पहला कॉम्बिनेशन क्या बनेगा, वन वन वन, और सबसे लास्ट कॉम्बिनेशन क्या बनेगा, थ्री थ्री थ्री। तो तीन नंबर के जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन हैं वो आपको स्क्रीन पर प्रिंट कराने हैं। और इस प्रोग्राम को रन करने के लिए हम कोड ब्लॉक आईडी यूज करेंगे। ओके, तो बिना देरी किए प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं। और मैं आपको बता दूं कि ये सबसे बेस्ट एग्जांपल है आपके फॉर लूप। इसमें इस प्रोग्राम में हम नेस्टेड फॉर लूप को यूज करने वाले हैं। ओके, और ये प्रोग्राम एक बेस्ट एग्जांपल होता है लूप्स की वर्किंग समझने के लिए कि कैसे लूप वर्क करता है, और आप नेस्टेड लूप भी समझ सकते हैं कि ये कैसे वर्क करेगा। तो ओवरऑल ये एक बहुत अच्छा एग्जांपल है लूप्स को समझने के लिए। तो चलिए, इसके लिए सबसे पहले मैं फाइल मेन्यू पर क्लिक करता हूँ। यहाँ से मैं फाइल सेलेक्ट करता हूँ एक न्यू फाइल क्रिएट करने के लिए। मैं सी का प्रोग्राम बना रहा हूँ तो सी सेलेक्ट किया, नेक्स्ट पर क्लिक किया। ठीक है, नेक्स्ट यहाँ से मैं वो डायरेक्टरी सेलेक्ट करूँगा जहाँ पे मुझे अपना प्रोग्राम सेव करना है। ओके, आप यहाँ पे फाइल का नाम लिखेंगे जिस नाम से भी आप प्रोग्राम बना रहे हैं। मैंने लिखा है कॉम्बिनेशन, ओके किया, सेलेक्ट किया। ठीक है, तो हम जो प्रोग्राम बना रहे हैं वो है print all combination of combination of one two and three. तो इसके लिए सबसे पहले हम हेडर फाइल लिख लेते हैं, हैश इंक्लूड और S T D I O dot H header file को इंक्लूड करते हैं। अब हम लिखते हैं मेन फंक्शन। यहाँ पर अब हम तीन वेरिएबल्स डिक्लेयर करेंगे। ठीक है, वेरिएबल नेम आप कुछ भी ले सकते हैं, जैसे A B C, X Y Z या आई जे के, कोई भी तीन वेरिएबल आपको क्रिएट करने हैं तो वो नाम आप कुछ भी ले सकते हैं। ठीक है, मैं यहाँ पर जो प्रोग्राम जो नाम ले रहा हूँ वो है एक्स वाई जेड। ठीक है, तो मैंने एक्स वाई और जेड नाम के तीन वेरिएबल डिक्लेयर किए।
अब यहाँ पर हम प्रिंट कराएंगे कि ठीक है, यूज़र से हमें कोई वैल्यू नहीं लेनी है तो हम कोई स्कैनएफ फंक्शन यूज़ नहीं करेंगे, हम सिर्फ प्रिंटफ फंक्शन यूज कर रहे हैं और ये बताने के लिए कि इस प्रोग्राम का क्या आउटपुट है। That is all combination of 1, 2 and 3, उनको हम न्यू लाइन से प्रिंट करेंगे। इसके बाद जो भी कॉम्बिनेशन है वो न्यू लाइन से प्रिंट होंगे। उसके लिए मैंने स्लैश एन यूज किया है। अब मैं यहाँ पर नेस्टेड फॉर लूप यूज करने वाला हूँ। हमने लिखा फॉर लूप और x वेरिएबल के लिए हम इनिशियलाइज करेंगे x को 1 से, x is less than equal to 3 और x plus plus. Okay, तो ये लूप आपका 3 बार चलेगा, x equal to 1, 2 और 3 के लिए। अब मैंने नेस्टेड फॉर लूप यूज किया है y वेरिएबल के लिए, यहाँ पर मैंने इनिशियलाइज किया y is equal to 1, y is less than equal to 3 और y plus plus. Okay, एक और इंटरनल लूप मैं यूज करता हूँ। तो यहाँ पर फॉर लूप मैंने लिखा, z को इनिशियलाइज किया 1 से, z is less than equal to 3, z is less than equal to 3 और z plus plus. Okay, तो जैसे आप देख रहे हैं मैंने तीनों नेस्टेड फॉर लूप यूज किया है यहाँ पर। और अब यहाँ पे आप तीनों वेरिएबल्स की वैल्यू को प्रिंट कराएंगे। तीनों वेरिएबल्स आपके इंटीजर टाइप हैं, तो यहाँ पर हम परसेंटाइल डी यूज करेंगे। ठीक है, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ percentile D, percentile D, percentile D और स्लैश टी मैंने यूज किया है कि एक दो कॉम्बिनेशन के बीच में थोड़ा स्पेस रखने के लिए। और आप यहाँ पर वेरिएबल नेम लिखेंगे एक्स वाई जेड। तो ये आपका प्रोग्राम कंप्लीट हो गया है। ये एक बेस्ट एग्जाम्पल है लूप्स को समझने के लिए, नेस्टेड लूप को समझने के लिए। आप इस एग्जाम्पल के थ्रू समझ सकते हैं कि फॉर लूप किस तरह से वर्क कर रहा है और ओवरऑल ये एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है लूप्स को समझने के लिए, नेस्टेड लूप को समझने के लिए। ठीक है, तो हमने इसको कंपाइल किया और मैं अब इसको रन करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं आउटपुट पे ऑल कॉम्बिनेशन ऑफ 1, 2 एंड 3, तो जितने भी पॉसिबल कॉम्बिनेशन थे वो सब यहाँ पर प्रिंट हो चुके हैं। जैसे पहला कॉम्बिनेशन क्या था, 1 1 1, फिर 1 1 2, फिर 1 1 3, इस तरह से आगे आगे 1 2 1 और लास्ट कॉम्बिनेशन बनाए 3 3 3। तो सारे कॉम्बिनेशन यहाँ पर प्रिंट हो गए हैं। तो यही था दोस्तों आज का प्रोग्राम। उम्मीद करता हूँ आपको ये प्रोग्राम क्लियर हो गया होगा। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ओके, और video अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह की और प्रोग्रामिंग वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much for watching this video.